Hello dear students, welcome back to my studymatedelhi channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम लोग जानने का प्रयास करेंगे आकलन नाइन यानी कि असेसमेंट नंबर नाइन, और जो class 6 के सामाजिक विज्ञान के बच्चों के लिए दिनांक 14 दिसंबर 2021 के लिए शेड्यूल किया गया है। तो बच्चों, ये जो असेसमेंट होते हैं आपको खुद ही करने होते हैं। अगर इसको करने में आपको कहीं से भी समस्या आती है तो ही आप इस वीडियो का सहारा लेंगे। तो आइए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के सही उत्तर के सामने गोले को आपको काला करना है। पहला प्रश्न है, कोई भी व्यक्ति जिसकी उम्र डैश वर्ष या उससे ज़्यादा हो, जिसे वोट देने का अधिकार प्राप्त हो और जिसका नाम गांव की मतदाता सूची में हो, वह ग्राम सभा का सदस्य होता है। मतलब कितने वर्ष में? तो इसमें ऑप्शन दे रखा है 10 वर्ष, 16 वर्ष, 18 वर्ष और 15 वर्ष। तो इसमें जो तीसरा ऑप्शन है 18 वर्ष, वो बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। क्लियर है। दूसरा जो प्रश्न है वो है ग्राम सभा का सचिव डैश द्वारा नियुक्त किया जाता है। मतलब जो ग्राम सभा का सचिव होता है वो किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो इसमें ऑप्शन है पहला ग्राम सभा, दूसरा ग्राम पंचायत, तीसरा सरकार और चौथा सरपंच। तो इसमें जो तीसरा ऑप्शन है सरकार, वो बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे आप तीसरे ऑप्शन को काला कर लेंगे। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्राम पंचायत की आय का स्रोत नहीं है? मतलब किससे ग्राम पंचायतों को आय प्राप्त नहीं होती है? तो इसमें पहला है शासन के विभिन्न विभागों के माध्यम से प्राप्त शासकीय योजना निधि, मकानों, बाजार स्थलों आदि पर करों की वसूली। देखिए ये सही है, यहाँ से मिलती है। दूसरा है जनपद एवं जिला पंचायतों के माध्यम से, यहाँ से भी मिलती है। तीसरा है सामुदायिक कार्यों के लिए दान इत्यादि, यहाँ से भी मिलती है। और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं के लिए। तो ये चौथा जो है यहाँ पे स्रोत नहीं है, यहाँ से नहीं मिलता ग्राम पंचायत को कहीं मतलब पैसे। तो यहाँ पे ये चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या 4, ग्राम सभा एवं ग्राम पंचायत की बैठक बुलाने, चर्चा एवं निर्णय को रिकॉर्ड का कार्य किसका है? मतलब जो भी बैठक होती है उसको बुलाने, चर्चा करने और जो निर्णय होते हैं उसका रिकॉर्ड रखने का कार्य किसका होता है? तो इसमें पहला ऑप्शन है सरपंच, दूसरा है ग्राम सभा सचिव, तीसरा पंच और चौथा ग्राम सभा सदस्य। तो बच्चों इसमें जो दूसरा ऑप्शन है ग्राम सभा सचिव, ये सही है, ये इसके द्वारा ही सारे रिकॉर्ड रखे जाते हैं और ये सरकार द्वारा नियुक्त किया गया होता है। और पांचवा प्रश्न है, पंचायत में चुने हुए सदस्यों को डैश कहते हैं। जो पंचायत में चुने हुए सदस्य होते हैं उनको क्या कहते हैं? तो इसमें ऑप्शन है, ये पहला है पार्षद, दूसरा है सरपंच, तीसरा है पंच और चौथा है ग्राम सभा सचिव। तो इसमें जो तीसरा ऑप्शन आपको दिख रहा है पंच, ये सही है, तो यहाँ तीसरे ऑप्शन को आपको काला कर लेना है। और आगे है प्रश्न संख्या छः, नगर निगम में चुने हुए सदस्य को डैश कहते हैं। तो ऑप्शन है इसमें सरपंच, पार्षद, ग्राम सभा सचिव, पंच। तो इसमें जो दूसरा ऑप्शन है वो सही होगा, पार्षद। तो यहाँ पे पार्षद को आपको सही कर लेना है। सातवां प्रश्न है, पंचायत और नगर निगम के चुनाव प्रत्येक डैश वर्ष में होते हैं। तो कितने कितने वर्ष में होते हैं? तो ऑप्शन है पाँच वर्ष, तीन, दो, दस। तो इसमें जो पहला ऑप्शन है आपका पाँच, ये सही हो जाएगा। तो इसमें पहले ऑप्शन को आपको काला करना होगा। और नेक्स्ट प्रश्न है, इनमें से कौन सा पंचायती राज व्यवस्था का भाग नहीं है? तो ऑप्शन है ए ग्राम पंचायत, फिर जनपद परिषद, जिला परिषद, नगर निगम। तो इसमें आपको बताना है कौन सा नहीं है। तो यहाँ पे जो चौथा ऑप्शन है ये सही होगा, ये नहीं है, ठीक है। और नौवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य ग्राम पंचायत का नहीं है? तो इसमें पहला है भूमि अभिलेखों का रख रखाव, दूसरा है स्थानीय कर लगाना और जमा करना, तीसरा है गांव में रोजगार सृजन से संबंधित सब सरकारी योजनाओं का क्रियान्वयन, और चौथा है नगर की जल निकासी व्यवस्था की सफाई, गलियों, बाजारों और साफ रखने के लिए भी जिम्मेदार है। तो यहाँ देखिए जो ग्राम पंचायत की बात हो रही है तो देखिए पहला है, दूसरा है और तीसरा है, लेकिन जो ये नगर की बात यहाँ आ जा रही ये नहीं होगा। तो यहाँ पे आपका ये चौथा ऑप्शन जो है ये सही हो जाएगा। लास्ट जो प्रश्न है वो है दो हज़ार रुपये का नया नोट शुरू करने का निर्णय सरकार के किस स्तर से संबंधित है? ऑप्शन है केंद्र सरकार, राज्य सरकार, स्थानीय सरकार और इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो 2000 के नया नोट शुरू करने का जो निर्णय होता है ये केंद्र सरकार का अधिकार है, तो यहाँ पे केंद्र सरकार सही हो जाएगा। पहला ऑप्शन यहाँ पे आप काला करेंगे। तो इस तरीके से आज की ये असेसमेंट आपका कंप्लीट होता है। I hope video आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। इसी के साथ एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.